हे गाई जीवेक्ष्टी टेर्णिंग में आपका स्वागत है और दोस्तों इस टिटोरियल्स में मैं एक आपको अमेजिंग फीचर बताने जा रहा हूं जिसमें कि आप लॉंच पैड और आटो लेयाउट यूज कर सकते हैं यह एनिमा का एक प्लागिन है और यह लॉंच पै कर सकते हैं कि मोबाइल में कैसा लूख होगा टैबलेट में कैसा लूख होगा वेब साइट पर कैसा होगा यह सारे के सारे ओप्षन है जो विदाओट कोडिंग आप यूज इसको कर सकते हैं और यहां पर नई फीचर है यह आटो लेयाउट इसका नाम है लॉंच पैड एन सकते हैं और यहां पर इस लेयर को फिक्स करना है लेकिन इसके पाले आपको जो लेयर को फिक्स करना है उसको सेलेट करना है फिर शेट पीन करना है और उसके बाद यह पाबलिज करना है उसके बाद मैं यह बता देता हूं कि कैसे हाव टू सेलेक्ट लेयर प्रेस इलिप्स बटन जो है वहां पर जाना है और शेट बटन यहां पर क्लिक करना है तो यह इंप्लिमेंट कर सकते हैं यह बहुत ही और आपको पास या पांच या मल्टिपल लेयर हैं तो आपको डियर को आपको बनाने के बाद जिस लेयर को को आफ करेंगे automatic वहां पर देख रहे हैं कि डिजाइन में सिरिंक हो जाता है और यह responsive डिजाइन लिस्ट में तो आप जब मोबाइल का अप्लिकेशन बनाते होंगे तो यह features आप यूज कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे case में लिस्ट वान लिस्ट तू को hide करना होता है या card system को hide करना है या increase करना है तो automatic इस तरह से आप देख रहे हैं कि यह work करता है और इस तरह से यह बहुत ही better feature है और इसमें collapsing का option आप देख रहे हैं कि यहां पे है आपको यहां पे collapsing feature तो दोस्तों इसमें आप देख रहे हैं एक tools के माध्यम से मैं बता रहा हूं कि यहां पर वर्टिकल होरिजंटल है सबसे पहले आपको ग्रूप को सेलेक्ट करना है जितने भी लेयर है उसको चेंज करना है यह जो नीचे जो आप नोड से देख रहे हैं ब्लू फोल्डर टाइप का जो आइकन से परपल कलर का यहां पर आप करेंगे तो जो लेयर को हाइड करेंगे आटोमाइटिक लेयर हाइड होगा लेकिन लिस्ट जो चार जो दिख रहे थे आटोमाइटिक एक्सपैंड और कोलाप्स होंगे तो इस तरह से यहां पर यह आप्शन वर्क करता है और यह बहुत ही बेटर फिचर है मोर आप बॉटम में देख रहे हैं और राइट में देख रहे हैं लॉंच पैड जिसका नाम है एनीमा तो एनीमा का यह प्लग-इन है जो दो भाग में डिवाइड किया है लॉंच पैड यूज होता है रिस्पॉंसिब डिजाइन के लिए पब्लीसिंग के लिए और आटो लि इन से इन से सेफड़ सकते हैं तो यह फीचर्स है इस में बहुत ही अमेसिंग फीचर है दोश्तों अबलीटी टो एड कॉश्टम मेटा टैकस एमेज आबलीटीटी टो क 우와 का सौंट فैमिली यहां पर font family उगरा भी add करना है तो आप यहां से plugin में use कर सकते हैं और यहां पे panel will not hide presentation mode आप presentation mode में hide नहीं भी कर सकते हैं तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि यह tutorials आपको बहुत ही तो दोस्तों हमारे इस वीडियो को जरूर आप like करेंगे और मुझे अगर support मिलता है तो आपको जहां तक कोशिस होगा दोस्तों मैं आपको support जरूर करूँगा और अगर आपको कोई reference से related है तो मेरे पास जब reference होंगे तो मैं job का reference भी आपको कहीं न कहीं बता दूँगा तो इस तरह से आप software industry में अपना career design के field में EY UX designer में चेंज कर सकते हैं और उमीद करता हूं कि यह EY UX designer और researcher के लिए बहुत ही better tool है और यह आपको design responsive design और website create करने में काफी मदद करेगा तो दोस्तों हमारे चैनल को आप अगर नए user हैं तो subscribe कर देंगे बहुत बहुत धन्यवाद